हेलो, नमस्कार, सबका पुनः स्वागत है। आज हम और एक Bach flower remedy Hornbeam के बारे में जानेंगे। पहले हम देखेंगे ये बच्चों को कैसे उपयोग हो सकती है। मम्मी जब अपने बच्चे को उठाती है कि स्कूल जाना है तो ये बच्चे बोलते हैं, मम्मी और पाँच मिनट और थोड़ा सी देर सो के मैं उठूँगा। इस तरह उनको लगता है कि और थोड़ा देर ही सोएंगे तो अच्छा होगा। ये ए, उठने से पहले उनको लगता है कि बहुत एकदम उनका शरीर बहुत टायर्ड है और थोड़ा देर ही सोएंगे तो बहुत अच्छा होगा। इस तरह इसके लिए वे बार बार बोलते रहेंगे, और पाँच मिनट मम्मी, और पाँच मिनट, इस तरह बोल के वे टालते रहेंगे। उनको सुबह उठना है तो उनको बहुत टायर्ड करके होता है। उनको लगता है बाप रे और एक दिन उठना है, ऐसे करके वे उठने के लिए टालते रहते हैं। इस तरह के बच्चों को लगता है कि ओ हम इतना सारा काम कैसे करेंगे, ऐसे सोच के वे उनको और थोड़ा देर ही सोने का लगता रहता है। वे बो, वे बोलेंगे वो बाप रे हम इतना सारा काम कैसे करेंगे, लेकिन वे उठ के काम करना शुरू कर देंगे तो वे उस काम को पूरा कर सकते हैं। लेकिन उनको करने से पहले बहुत एकदम टायर्ड लगता है और लगता है कि हम ये सब नहीं कर सकते हैं। इस तरह के बच्चों को काम शुरू करने से पहले बहुत टायर्ड लगता है। उनको लगता है अरे बाप रे हम इतना सारा काम कैसे करेंगे, लेकिन जब वे उठ के काम शुरू कर देंगे तो वे अपना काम को पूरा कर सकते हैं और आसानी से भी कर सकते हैं। उनको काम करने से पहले ही टायर्ड लगता है, लेकिन एक बार काम शुरू कर दिया तो उनका टायर्डनेस सब गायब हो जाता है। Hornbeam का टायर्डनेस स्टार्ट करने से पहले होता है। हम कुछ काम करना शुरू करेंगे तो हमको लगता है अरे बाप रे हम इतना सारा काम कैसे करेंगे, लेकिन एक बार शुरू कर दिया तो हम अपना काम को आसानी से पूरा कर सकते हैं। लेकिन ऑलिव काम करने के बाद थकावट आती है, उनको काम करके करके बहुत थक जाते हैं और लगता है कि कुछ टॉनिक होगा तो अच्छा होगा। ये है ऑलिव की टायर्डनेस। Hornbeam की टायर्डनेस काम शुरू करने से पहले होता है और ऑलिव की टायर्डनेस काम करने के बाद होता है। हम स्टूडेंट्स को देखेंगे तो उनको लगेगा अरे बाप रे इतना सारा कैसे पढ़ के पूरा कर सकते हैं, हम इतना सारा कैसे पढ़ेंगे, ऐसे सोच के सोच के वे टालते रहते हैं। उनको लगता है ये काम हमसे नहीं होगा, लेकिन अगर वे शुरू कर देंगे तो उस काम को वे आसानी से पूरा कर सकते हैं और अच्छी तरह से भी पूरा कर सकते हैं। उनको उनका टायर्डनेस काम करने से शुरू करने से पहले ही होता है, लेकिन एक बार शुरू कर दिया तो फिर उनको वो ऐसा टायर्डनेस नहीं लगता है और अपना काम आसानी से पूरा कर देते हैं। कई लोगों को लगता है कि हम फेल हो जाएंगे, उनको पहले ही सोचते रहते हैं कि हमारा काम नहीं होगा और हम ज़रूर फेल हो जाएंगे। इस तरह के सोच के सोच के वे अपने काम को टालते रहते हैं और नहीं करते हैं। ये है फियर ऑफ फेलियर। उनको लगता है कि हमसे ये काम नहीं होगा, इसके लिए वे काम करना ही शुरू नहीं करते हैं। इस तरह के लोगों को हम अगर Hornbeam देते आएंगे तो उनका ये फियर ऑफ फेलियर गायब हो जाएगा और वे अपना काम शुरू करके पूरा भी कर सकते हैं। इस तरह के लोगों को वो बहुत वीक लगता है, उनको काम शुरू करने से पहले ही बहुत वीकनेस होती है, लेकिन एक बार काम शुरू कर दिया तो उनका वीकनेस सब गायब हो जाता है। उनको मालूम ही नहीं होता है कि उनका वीकनेस कहाँ चला गया। उनके वीकनेस है उनके माइंड में है, उनके शरीर में कुछ वीकनेस नहीं है, उनके माइंड में ही लगता है कि हमसे ये काम नहीं होगा। ऐसे सोच के सोच के वे अपने काम को टालते रहते हैं और आखिरी तक उसको रखते हैं। इस तरह के लोगों को हम अगर Hornbeam देते आएंगे तो उनको एक टॉनिक जैसा होगा और उनका शक्ति बहुत बढ़ जाएगी। उनको ये, ये वीकनेस नहीं आएगी, उनको काम शुरू करने से पहले वीकनेस नहीं होगा, उनको लगेगा कि हम ज़रूर ये काम कर सकते हैं और वे अपना काम आसानी से शुरू कर दे करते हैं और उसको पूरा भी कर सकते हैं। Hornbeam एक टॉनिक के माफत वर्क करता है। वह weakness before starting the work means हम काम करने के पहले हमको एक वीकनेस लगता है कि हमसे ये काम नहीं होगा, उस तरह के वीकनेस को सब Hornbeam बहुत अच्छी तरह से दूर करती है। Hornbeam एक टॉनिक है, जहां हम अगर हम हॉस्पिटल में जाएंगे तो कभी-कभी हमको ग्लूकोज चढ़ाते हैं। डॉक्टर्स कहते हैं कि ये बहुत वीक है, इसके लिए इनको ग्लूकोज देना है। उस जो काम ग्लूकोज करती है वही काम Hornbeam भी करती है। Hornbeam हमको ग्लूकोज के माफत काम करती है और हमें शक्ति लाती है कि हम भी कर सकते हैं और हम आसानी से अपना काम पूरा कर सकते हैं। यह थी Hornbeam के बारे में। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, share और comment कीजिए। अगर पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि जब जब मैं वीडियो डालूंगी आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। धन्यवाद।